नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं धर्मा सन्मार्ग। आप सभी दर्शकों को नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएँ। आपके जीवन में ये साल ढेर सारी खुशियाँ, मस्ती, आनंद लेकर आए और आप खूब सफलता को प्राप्त करें। तो चलिए इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आगे बढ़ते हैं। नए साल के दिन ऐसा कौन सा चीज़ है जो आपको भूल कर भी किसी को नहीं देना चाहिए? देखिए, आपको तो पता ही है, नए साल पर बहुत सारे लोग टोटके करते हैं। वैसे आप कहेंगे हमारे हिंदू धर्म में ये नया साल नहीं है। देखिए, मानते हैं हमारा नया साल तो चैत्र नवरात्र का पहला दिन है। बहुत सारे लोग होली के दिन नया साल मनाते हैं, लेकिन चलिए सबको एंजॉय कर रहे हैं तो हम यही मान के चलते हैं कि एक जनवरी ही नया साल है। कोई बात नहीं, यहीं से हम नई शुरुआत करते हैं। नई शुरुआत करने में भला तकलीफ कैसा। पहले दिन पानी का एक्वेरियम या फिर झरना का सीन जैसी चीज़ें किसी को नहीं देना चाहिए, क्योंकि माना जाता है पानी का संबंध चंद्रमा से है, मन से है, और अगर आप किसी को दे देते हैं तो पूरे साल मानसिक टेंशन आपको ज़्यादा परेशान करती है। आपके जीवन में ये चीज़ें आपको ज़्यादा तकलीफ़ देती है। तो कोशिश कीजिए कि किसी को पानी वाला चीज़ गिफ्ट ना दें, क्योंकि ये कहीं ना कहीं जीवन में उथल-पुथल बढ़ाता है। वैसे भी एक्वेरियम का गिफ्ट सिर्फ नए साल ही नहीं बल्कि कभी भी किसी को नहीं देना चाहिए। हाँ, आप अगर किसी को चाहिए तो वो खुद से खरीद लेगा, इस बात का ध्यान रखें। तो वैसे एक बात याद रखिएगा कि नए साल पर मान्यता है कि मुर्गा नहीं खाना चाहिए। मुर्गा जिसको चिकन कहते हैं, तो कोशिश कीजिएगा नहीं खाने का। और दूसरी चीज़ है जो चीज़ का आप काम करते हैं, अब आपका ऐसा काम है जहाँ आप लिखा पढ़ी करते हैं, चाहे वो मोबाइल है, कंप्यूटर है, कहीं ना कुछ कुछ तो पेपर वर्क करते होंगे ना, तो ऐसी चीज़ें किसी को भी ना दें। पेन, कॉपी, स्याही, कुछ भी इंक वगैरह देने से आपके बिजनेस में नुकसान हो सकता है, इसलिए इन चीज़ों को देने से बचिए। माना जाता है कि रुमाल किसी को नहीं देना चाहिए, नहीं तो रिश्तों में कमजोरी होती है, रिश्तों में गांठें आ जाती है। यानी आपने जिसको भी रुमाल गिफ्ट में दिया उनके साथ आपके रिश्तों पर बुरा प्रभाव पड़ता है, इसीलिए किसी को भी रुमाल मत दीजिएगा। भगवान श्री गणेश की मूर्ति या कोई भी देवी देवता की मूर्ति किसी को भी गिफ्ट में कभी भी नहीं देना चाहिए। और एक बात हमेशा ही याद रखिए, अगर आपको लेना है तो खुद के लिए लें। अब माँ लक्ष्मी की मूर्ति है, आपने किसी को दे दिया तो घर से लक्ष्मी जाएगी, गणेश जी को दे दिया तो आप सही डिसीजन सही समय पे कैसे लेंगे? तो कुछ चीज़ें अपने लिए भी सोचिए।
और धारदार हथियार जैसे चाकू, नाइफ सेट भी बहुत खूबसूरत आते हैं, कैंची के सेट, नुकीले चीज़ें, कैंची है, तलवार है, एंटीक चीज़ें हैं, ये सभी चीज़ें जो है ना बुरा प्रभाव देती है। यानी कि लोहा से जुड़ा हुआ कोई भी चीज़ किसी को ना दे, चाहे वो कांटा चम्मच ही क्यों ना हो, स्टील का ही है, लेकिन फिर भी ये सौभाग्य को दुर्भाग्य में बदल देता है और रिश्तों में दरारें डालता है। तो ऐसी चीज़ें किसी को भी देने से बचें। वैसे तो नए साल पर किसी को भी पैसे उधार नहीं देना चाहिए और ना ही किसी से लेना चाहिए, नहीं तो ये भी आपके जीवन पर बुरा प्रभाव डालता है। तो याद रखिएगा, किसी को धन न देना है, न किसी से लेना है नए साल पर, ताकि पूरा साल सुख और आनंद में बीते। तो हम आपसे विदा लेते हैं एक बार फिर से आप सभी दर्शकों को हैप्पी न्यू ईयर। हर हर महादेव। धन्यवाद।